महाराश्ट्र के राज्य धोवी परेट समाज महासंग सर्व भाशिक की और से कारीकृता समिलन मेधावी चात्रों का और समाज के नव निर्वाचित लोग प्रतिनीदी एवं कोरुना योध्या का सतकाज सभारम का कारीक्राम कविवरे सुरेश भट सभागरे में लिया गया लोग मौजू थे पेशे भट सभागरे से हमारे समवादाता संजी मेरे इनकी ग्राउन रिपोर्ट आईए देखते हैं महराष्ट राज धोबी परिट समाज महसंग सर्व भाषिक की ओड से कारीकरता समीलन गुन्वन्त विध्यारती व सामजिक नव निर्वाचित लोग प्रतिनी थी वा कोरोना योध्या का सतकार समारम किंद्री मंतरी नितिनगडकरी के हाथों किया गया धोबी समाज को आज तक न्याय नहीं मिला है धोबी समाज के विध्यारती हो या फिर युवा लोग इन्हें रोजकार के अफसर भी नहीं मिल रही है श्री संत गड़ के महराज के तत्वों का पालन करने वाली परीट समाज आज भी कई सरकारी योशना से वंचित हैं इस समाज के अध्यक्ष डीडी सोंटक के लगातार मंत्राले जाकर ग्यापंदी करमंत्रियों से मिलकर समस्त धोबी समाज को न्याय देनी के लिए दिन रात काम कर रही है कवी वराय सुरेश भट सभाकरा में आयूचित इस कारेकरम में समाज के कई महानुभाव का नितिन गड़करी और चंदरशेखर 52 के हातों सत्कार किया गया इस मौके पर चंदरशेखर 52 के ने कहा कि हम सब जरूर परीट समाज को न्याय देंगे जरूर दिन गड़करम ना जनी आपकरा नी आपला जिव नी दुकैता कुन समाज को सवाकरी तंदर शितकार दाला जे विद्धैर्थि प्रावियन्य प्राथ्त अजले तंदर शितकार जाला प्रत्यक नागरिक हाद समाजा करता काईना काई योगदान दूने अला है मियोड सांगेल की आज आपले करता अप्तनत महत्वाजा जिमस है कि आज संफुन देच आरी संफुन महाराष्टातला अविपरेट समाज याटिकानी अंतिनती नेत्यारी कारे करते पचंड उस्ताने आने पचंड आश्या अपिस्त्या गुर्या कारे पमाला आले राज्या चा काना को ब्यात थैंचा पासुन और्यना गेली यह लोका प्रभोदना चाप्रशिक्षानाचा नोका समस्कारा चार्या निस्पुरुह निस्वार्थी भावने में समर्पित भावने में काम करणारे अनेक संत काम करदा है त्यापने कि सत्यपाल महाराद रेकाए थे मीत मला विश्वासानी सर्टिफाइटें करणारे शक्ति दयाओ निरोगी प्रकूति दयाओ आणने समाजाच Willa अने प्रशिक्षन करना चील lerउंगी प्रासिक्षन करनाईची शक्ति दयोँ आयुष्या च शेवंट प्रेंत समाजामादे GET उनाउत्माद परिवत्तन करना करताँ अयह अखन्ने कार्य्यक्रन ही ताकत्य हवत अधरनिया नयमुर्थी किशोर जी सोनोने ये ख़ला बर्थानी समाज भूशब अपले समाजा मधून खुच्च नया लायेचा नयमुर्थी ओनाई मोधी बोशब अने अपला आईश्या मधे ये ये संपाधन केलो या करतान विश्चित पड़े येंचा गोरोत समाजानी के अधरनिया नयमुर्थी किशोर जी सोनोने एक नहीं अशे 25 तैयार केले पाईजे तो वहीं इस कारिक्रम के बारे में 20 समक्ष जानकरी देते हुए लखनलाल रजक इन्होंने समाज को आरक्षन मिलना चाहिए तथा परिट समाज को सभी यंत्रनाओं में सरकारी लाभ मिलना आचाहिए ऐसी बात कहीं बारत का महारे स्टार कहता है कि आपकी आर्थ किस्तिती बहुत अच्छी है आप पड़े लिखे अच्छे है तो वो दोनों में हमारी जो 50 साल की समस्या उसका समाधान नहीं हो पा रहा है इस बज़े से अभी जो गटकरी साब आयते हम उनको भी बोले हैं कि दोनों की यह ज को टफ करते हैं बोर्मेंट के सामने और हमारी जो बर्चों की समस्या है उसका समाधान होना चाहिए मेरा नम लखनलाल रज्यक है मैं मद्द परदेश से हूँ और ABDM का महामंत्री भी हूँ परेट समाच की ओर से लिए गए सकारिक्रम के बारे में बात करते हुए परेट स सोंटक के इन्होंने ये विश्वास दिलाया कि बहुत जल्द धोबी समाच को नियाय मिलेगा बेदावी चात्रका किया है इस बारे में नितिंजी गड़करी साहब ने हमारे समाज को पुरा सहयोग देने का यहां और सहयोग दिया है और देते रहेंगे ऐसे हमारी नितिंजी गड़करी साहब आके हमारे को अशिरवाद दिया इसके बाद हम समाज के लिए बिचन नूज ने सुद्ध हमारी एक डाकुमेंटरी बनाये था कि कोझसा क्या धंदा करते है कैसे करते है गाड गाड बेग जाके दोकि दोभी समाज का इतियास पुरा कैसा है ऐसी डाकुमेंटरी बना के व मैं बिचन का भी अभारव्यकत करता हूँ और हमाले समाज बांदो इनका मैं सभी का स्वागत करता हूँ जाहिन जाहिन माहरास्ट तो आते डीडी सोंटके जुन्हों ने बखोर विव्यों के सथ बात करते हुए यह बताया कि नितिंग गड़करी यहां प्रकार से आरक्षन को लेके पूरी तरह से सयोग करने की बात कह ही गई है अब देखना यह होगा क्या परीड समाज को नया मिलता है या फिर ऐसी प्रोग्राम के जरिये फिर से आश्वासन मिलता रहेगा बैट सब्सक्राइब के साथ संजेव मिरब बीसे नाखपूर कर दूंद